हेलो दोस्तों, आज है 12 जून 2022 और 12 जून 2022 से जितने भी haryana current affairs के क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ पिछली और पुरानी haryana current affairs का रिवीजन करेंगे और हर क्वेश्चन के बारे में इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़ेंगे विद हरियाणा जीके। और लास्ट में आपके लिए हरियाणा जीके का टेस्ट भी आप उसे भी देखकर जरूर देखें। और आप इस करंट अफेयर की Pdf फाइल को डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, उसे ज्वाइन करके वहां से ले सकते हैं, या फिर नीचे दोस्तों आपको Instagram id मिल जाएगी, उसे फॉलो करके वहां से भी ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस जिले में चंडीगढ़ की तर्ज पर राज्य का पहला एयर प्यूरिफायर टावर लगाया जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो हिसार जिले में यह टावर लगाया जाएगा। आप दोस्तों जान लेते इसके बारे में। चंडीगढ़ की तर्ज पर राज्य का पहला एयर प्यूरिफायर टावर हिसार जिले में लगाया जाएगा और हरियाणा में यह प्यूरिफायर टावर लगाने की परियोजना की शुरुआत मुख्यमंत्री ने 11 नवंबर 2020 से की थी। अब दोस्तों इनसे मिलते जुलते कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट और पढ़ लेते हैं। हाल ही में चंडीगढ़ में देश का सबसे ऊंचा वायु शोधक यंत्र या फिर एयर प्यूरिफायर टावर स्थापित किया गया है और दिल्ली में देश का पहला स्मॉग टावर भी स्थापित किया गया है। और एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था दोस्तों हरियाणा के एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा राज्य में राज्यसभा चुनाव में किसको जीत मिली है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, कृष्णपाल पंवार और कार्तिकेय शर्मा हाल ही में राज्यसभा चुनाव में जीत चुके हैं। अब जान लेते इनके बारे में। हरियाणा में दो सीटों पर राज्यसभा चुनाव हुए थे और एक सीट पर भाजपा के कृष्णलाल पंवार और दूसरी सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी कार्तिकेय शर्मा को जीत मिली है। अब दोस्तों इनसे मिलते जुलते कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। गुरुग्राम जिले के गांव जमालपुर के भूपेंद्र यादव को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कैबिनेट में मंत्री बनाया गया है। उन्हें पर्यावरण, वन व श्रम विभाग का मंत्रालय दिया गया है और भूपेंद्र यादव वर्तमान में राजस्थान से राज्यसभा सदस्य है। और भिवानी जिले के गांव नेकीपुर के अशोक सिंघल ने असम की ढेकियाजुली विधानसभा सीट से चुनाव जीतकर असम राज्य में कैबिनेट मंत्री भी बने हैं। और दोस्तों हरियाणा में सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत 11 अक्टूबर 2014 से हुई थी। विधायक आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत 6 जुलाई 2015 से हुई थी। आपको ये भी नोट कर लेना है। क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा में एन एच एक सौ बावन डी हाईवे कितने किलोमीटर लंबा बनाया जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, दो सौ सत्ताईस जीरो दो किलोमीटर लंबा बनाया जाएगा। अब जान लेते हैं एन एच एक सौ बावन डी हाईवे कुरुक्षेत्र के इस्माइलाबाद के गगनहेड़ी से महेंद्रगढ़ के नारनौल तक दो सौ सत्ताईस पॉइंट जीरो दो किलोमीटर लंबा बनाया जाएगा। इस इकोनॉमिक कॉरिडोर का निर्माण ट्रांस हरियाणा ग्रीन फील्ड परियोजना भारतमाला के तहत किया गया है और यह highway speed access control corridor के रूप में विकसित किया जाएगा। अब दोस्तों जिक्र हुआ था हाईवे का, तो इनसे संबंधित कुछ अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। नेशनल हाईवे तीन सौ चौंतीस बी उत्तर प्रदेश के बागपत से शुरू होकर हरियाणा के सोनीपत के रोना तक बनाया जाएगा और पूर्वी हरियाणा को पश्चिमी हरियाणा से जोड़ने के लिए डबवाली से पानीपत तक एक्सप्रेसवे बनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार है, चौधरी रणबीर सिंह विश्वविद्यालय का नया वाइस चांसलर किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, रणपाल सिंह को इसका नया वीसी नियुक्त किया गया है। अब जान लेते इसके बारे में। चौधरी रणबीर सिंह विश्वविद्यालय का नया कुलपति प्रोफेसर रणपाल सिंह को बनाया गया है और ये विश्वविद्यालय दोस्तों जींद जिले में है। अब जिक्र हुआ था कुलपति का, तो हाल ही में कुछ अन्य यूनिवर्सिटियों के कुलपतियों की नियुक्ति हुई है, उनके बारे में पढ़ लेते हैं। हाल ही में doctor B R Ambedkar law university का नया कुलपति अर्चना मिश्रा को नियुक्त किया गया है और फरीदाबाद के जेसी बोस विश्वविद्यालय का नया कुलपति प्रोफेसर सुनील तोमर को नियुक्त किया गया है और रोहतक की पीएलसी सुपर यूनिवर्सिटी का नया कुलपति गजेंद्र चौहान को नियुक्त किया गया। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है। और गुरुग्राम विश्वविद्यालय का नया कुलपति प्रोफेसर दिनेश कुमार को नियुक्त किया है और जबकि लवास यूनिवर्सिटी जो हिसार में इसका नया कुलपति डॉक्टर विनोद कुमार को नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के किस स्थान ने जानवरों में कोरोना के बचाव के लिए देश का पहला टीका तैयार किया है? तो टीका तैयार किया गया दोस्तों ऑप्शन ए एनआरसी के द्वारा। अब जान लेते इसके बारे में। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के बीच देश में अब जानवरों का भी टीका तैयार किया गया है। हरियाणा के नेशनल रिसर्च सेंटर ऑन इक्कीस या फिर राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र ने देश का पहला टीका तैयार किया है। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से टीके और जांच किट को लॉन्च किया है। अब दोस्तों इनसे संबंधित कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। हिसार जिले के राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र में देश की पहली गधे के दूध की डेयरी भी स्थापित की गई थी हाल ही में। और दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी हिसार में सात जनवरी उन्नीस सौ छियासी को। अब दोस्तों जो भी हमने पढ़ा उसका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस जिले में चंडीगढ़ की तर्ज पर राज्य का पहला एयर प्योरीफायर टावर लगाया जाएगा? तो हिसार में दोस्तों। अगर आपको जनवरी टू मई दो हज़ार बाईस एक या दो साल की haryana current affairs की पीडीएफ फाइल चाहिए विद इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट, तो लिंक नीचे दिया वहां से डाउनलोड कर सकते हैं।
नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में राज्यसभा चुनाव में किसको जीत मिली हाल ही में? तो कृष्णलाल पनवार और कार्तिकेय शर्मा को। नेक्स्ट है, हरियाणा में एन एच एक सौ बावन डी हाईवे कितने किलोमीटर लंबा बनाया जाएगा? तो दो सौ सत्ताईस पॉइंट जीरो दो किलोमीटर दोस्तों, और ये लगभग पूरा हो चुका है और प्रधानमंत्री शायद इसका उद्घाटन भी करेंगे। नेक्स्ट है, चौधरी रणबीर सिंह विश्वविद्यालय का नया वीसी या वाइस चांसलर किसे नियुक्त किया गया है? तो रणपाल सिंह को दोस्तों, जींद जिले में स्थित है यूनिवर्सिटी। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के किस संस्थान ने जानवरों के लिए देश में कोरोना का पहला टीका तैयार किया है? तो एनआरआईसी के द्वारा दोस्तों, हिसार में स्थापित, हिसार में इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई थी, सात जनवरी उन्नीस सौ छियासी को। अब दोस्तों साथ ही साथ हरियाणा जी के अगर रिवीजन या टेस्ट भी कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, महमूद गजनवी ने हरियाणा के थानेसर नगर पर कब हमला किया था? तो एक हज़ार चौदह ईस्वी में। नेक्स्ट है, बल्लभगढ़ के किले का निर्माण कब किया गया था? तो सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस शासक ने पानीपत की तीसरी लड़ाई के बाद मराठा शरणार्थियों को आश्रय दिया था? तो सूरजमल ने दिया था दोस्तों। नेक्स्ट है, महाभारत में वर्णित हरियाणा का प्रसिद्ध नरकातरी तीर्थ स्थल किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो सरस्वती नदी के किनारे पर स्थित है। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में स्थित अगनपुर बांध का निर्माण कब हुआ था? तो आठवीं शताब्दी में हुआ था। नेक्स्ट है, किस शासक ने हरियाणा में अपना विजय अभियान चलाया था? शायद यह आएगा दोस्तों, तो चलाया था दोस्तों सुदास ने। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध चीनी यात्री हेनस्वान ने अपनी पुस्तक में हरियाणा के किस क्षेत्र की वैभव और समृद्धि का उल्लेख किया था? तो थानेसर की। नेक्स्ट है, किस चौहान शासक ने बारहवीं शताब्दी में हरियाणा पर आक्रमण कर तोमरों को परास्त किया था? तो राजा अर्णव ने। नेक्स्ट है, गुलाम वंश का वह शासक जिसने हरियाणा के अधिकांश जंगल को कटवा कर वह लोगों पर अत्याचार किया था? तो बलबल ने दोस्तों। नेक्स्ट है, हरियाणा के भिवानी में नौजवान बार सभा की स्थापना किसने की थी? तो राधा कृष्ण वर्मा ने। अब साथ ही साथ पिछली और पुरानी haryana current affairs का रिवीजन भी कर लेते हैं। हरियाणा राज्य का नया मुख्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों विजयवर्धन को बनाया गया है। नेक्स्ट है, हरियाणा के खिलाड़ी प्रसाद मलिक ने त्रिवेंद्रम में खेली गई इंडियन ग्रां प्री टू में कौन सा पदक जीता था? तो गोल्ड मेडल जीता था। नेक्स्ट है, पंचकुला जिले में शहीद आजम भगत सिंह के नाम पर बनने वाले सामुदायिक केंद्र का शिलान्यास किसने किया था? तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने। नेक्स्ट है, हरियाणा के खिलाड़ी धर्मवीर ने तेरहवीं फैजा अंतर्राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता था? तो रजत पदक जीता था दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये चैंपियनशिप दुबई में हुई थी।
नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में होलसेल के लिए मछली मार्केट स्थापित किया जाएगा? तो झज्जर में दोस्तों, जबकि गुरुग्राम में भी मछली बाजार बनाया जाएगा। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार राज्य के किसानों के लिए कौन से परिषद का गठन करेगी? तो कृषि सलाहकार परिषद का गठन किया जाएगा। नेक्स्ट है, हरियाणा के खिलाड़ी संजीव कुमार ने दिल्ली में आयोजित दूसरी जोनल पैराशूटिंग चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो कैसे पदक जीता है। नेक्स्ट है, वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2021 के अनुसार हरियाणा के कितने जिलों को सबसे प्रदूषित शहरों में शामिल किया गया है? तो हरियाणा के पांच जिलों को दोस्तों कौन कौन से हैं? हिसार, रोहतक, जींद, गुरुग्राम और फरीदाबाद को। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले का आईएम संस्थान विश्व स्वास्थ्य संगठन के लिए चर्चा का विषय बना हुआ था? तो रोहतक में दोस्तों, जबकि ये दूसरा स्थापित किया जाएगा गुरुग्राम में भी। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में डॉक्टर मंगल सेन कृषि विज्ञान संग्रहालय बनाया गया है? तो हिसार में बनाया गया है। अब साथ ही साथ कल वाली haryana current affairs का रिवीजन भी कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस व्यक्ति को इंटरनेशनल अवार्ड ऑफ एजुकेशन मिला है? तो कंवलजीत सिंह को मिला दोस्तों। और दोस्तों मैंने आपके लिए 2021 से लेकर 2022 तक की haryana current affairs की एक टेस्ट सीरीज शुरू की, उसे भी जरूर देखना, लिंक नीचे मिल जाएगा। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में संत कबीरदास की जयंती पर राज्य स्तरीय समारोह का आयोजन किया जाएगा? तो रोहतक में 12 जून को। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में स्टेट ऑफ आर्ट पार्क बनाया जाएगा? तो पंचकुला में दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा के किस पीजीआई को चिकनगुनिया की वैक्सीन के ट्रायल के लिए चुना गया है? तो रोहतक पीजीआई को। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य ने चौवालीसवीं राष्ट्रीय आर्म रेसलिंग प्रतियोगिता में कुल कितने पदक जीते हैं? तो चौदह पदक जीते हैं। लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा के किस गांव में देश का पहला ग्रीन एनर्जी पावर प्लांट स्थापित किया गया है? तो स्थापित किया गया दोस्तों रेवाड़ी जिले के खुर्शीद नगर गांव में। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में टावर ऑफ जस्टिस बनाया जाएगा? अगर आपको इसका आंसर पता तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना दोस्तों। और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर देना। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।